दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक न्यू वीडियो में। सुपरस्टार अजय देवगन की शैतान फिल्म की बॉक्स कलेक्शन लेके मैं आपके सामने हाजिर हो चुका हूं। अजय देवगन की शैतान फिल्म की कमाई तो भाई रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। फिल्म ने बड़े बड़े सुपरस्टारों की नाक में दम कर रखा है और बॉक्स पे पूरा कब्जा जमा रखा है। थिएटर हाउसफुल का बोर्ड आज भी पूरे भारत में लगा हुआ है और फिल्म सिनेमा हॉल में पूरे ईद के टाइम तक चलने वाली है और रिकॉर्ड तोड़ छप्पड़ फाड़ कमाई करके इस फिल्म में बॉक्स पे तांडव मचा दिया है। दोस्तों सिनेमा हॉल में बहुत सारी मूवीज़ शैतान के सामने फ्लॉप हो चुकी हैं। शैतान के रिलीज़ होने की वजह से कई मूवीज़ को बॉक्स पे बुरी तरह सामना करना पड़ा है और उनका कलेक्शन अच्छा खासा कलेक्शन हो सकता है। जिस तरह योद्धा फिल्म लेते, लापता लेडीज़, बस्ता फिल्म और भी बहुत सारी मूवी इन दिनों सिनेमा हॉल में लगी हुई हैं। लेकिन अगर shaitaan movie रिलीज़ ना होती और वो फिल्म बॉक्स पे सोलो रिलीज़ होती तो वो अच्छी खासी कमाई करने की पोटेंशियल रखती थी। लेकिन शैतान उन सारी मूवीज़ का Box Collection अपने बैंक के अंदर डाल दिया है और उन मूवीज़ को बॉक्स पे फ्लॉप बनने का टैग लगवा दिया है। दोस्तों मेरे को हंसी आती है उन फिल्म्स के मेकर को इतना बुरा नुकसान हुआ है अजय देवगन की शैतान की वजह से और शैतान का कलेक्शन अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है। भाई अजय देवगन की एक्टिंग ने पब्लिक को पागल कर दिया है और पूरे भारत में अपना कब्जा जमा रखा है। पब्लिक भर भर की इस फिल्म को प्यार दे रही है और फिल्म के अंदर अभी भी इतना पोटेंशियल है, अभी भी इतना प्यार पावर है कि फिल्म इतना प्यार जो दिखा रही है, ये फिल्म पूरे ईद तक चलने वाली है और ये फिल्म आराम से 40 दिन कंप्लीट करेगी और तूफानी कमाई से बड़े बड़े रिकॉर्ड्स कायम करेगी। फिल्म दोस्तों बहुत जल्द ब्लॉकबस्टर बनने का टैग लगवाने वाली है। सुपरहिट तो ये फिल्म कई दिनों की बन चुकी है और ये फिल्म लाइफ टाइम में भी आराम से ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बनने का टैग लगवा लेगी। फिल्म को आज सिनेमा में रिलीज हुए अठारह दिन तो कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन उन्नीसवां दिन स्टार्ट हो चुका है। बात करेंगे शैतान ने पहले उन्नीस दिनों के अंदर इंडियन बॉक्स पर कितनी कमाई की, ओवरसीज मार्केट से कितना कलेक्शन किया, बॉलीवुड से कितना कलेक्शन किया, किन किन मूवीज़ के रिकॉर्ड्स को तोड़ा, फिल्म का लाइफ टाइम कलेक्शन कितना आएगा, सब कुछ जाने इस वीडियो में। तो बस आप लोग इस वीडियो के साथ बनी रहेगा। दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म में दस दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में एक सौ पाँच करोड़ की कमाई करके सौ करोड़ का क्लब इन्वेंट कर दिया था। और अजय देवगन के पास अब तक चौदह ऐसी फिल्म है जिन्होंने हिंदी बेल्ट में सौ करोड़ से ऊपर कमाई की है। शाहरुख खान के पास दस हैं, रणबीर कपूर के पास सात है, ऋतिक सर के पास भी सात है, रणवीर सिंह के पास भी सात हैं, जबकि सलमान खान के पास सत्रह है और अक्षय कुमार के पास सोलह ऐसी फिल्म हैं जिन्होंने इंडियन बॉक्स पे हिंदी बेल्ट में सौ करोड़ से ऊपर कमाई की है। अजय देवगन नंबर थर्ड पे आते हैं। अजय देवगन के पास अब तक तीन ऐसी फिल्म जिन्होंने हिंदी बेल्ट में दो सौ करोड़ से ऊपर कमाई की है और मैं भी दोस्तों शैतान भी अजय देवगन की कैरियर की नंबर फोर में ऐसी फिल्म बनेगी जो लाइफ टाइम हिंदी बेल्ट में आराम से दो सौ करोड़ का नंबर क्रॉस कर देगी। गोलमाल अगेन, तानाजी एंड दृश्यम टू एंड इसके बाद शैतान भी इस रिकॉर्ड में ऐड हो जाएगी। वेल अगर बात करें शैतान के पहले दिन से लेकर उन्नीस दिन के कलेक्शन के बारे में, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी विनती, इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। अगर आप लोग सुपरस्टार अजय देवगन के डाई हैंड फैंस हो तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। दोस्तों शैतान का बजट साठ करोड़, इसने अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड में तेईस करोड़ का धंधा किया था, माइंड ब्लोइंग ओपनिंग ली थी। दूसरे दिन छब्बीस करोड़ की कमाई करके तीसरे दिन इकतीस करोड़ की कमाई की थी। शैतान दोस्तों डे फोर को इंडियन बॉक्स पे सात करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में तेरह करोड़ का धंधा किया था।
डे बाय डे कलेक्शन तो नहीं है, लेकिन कलेक्शन डे बाय डे कटिंग है। अगर पूरी लिस्ट में आपको दिखाऊं तो दोस्तों ये लिस्ट इस स्क्रीन के ऊपर कवर नहीं हो पाएगी। चार दिनों के अंदर शैतान ने हिंदी बेल्ट में तिरसठ करोड़ चालीस लाख रुपए का धंधा किया था और वर्ल्ड वाइड में इक्यानवे करोड़ का आंकड़ा टच किया था। पांचवें दिन जो कलेक्शन था शैतान का वो सात करोड़ का रहा था। छठवें दिन छः करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई की थी और वर्ल्ड वाइड में दस करोड़ की कमाई की थी। शैतान ने दोस्तों सातवें दिन इंडियन बॉक्स पे छः करोड़ की कमाई की थी और आठवें दिन पाँच करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई की थी। डे नाइन को तो आप लोग देख सकते हो नौ करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई की थी। डे टेन को दस करोड़ दस लाख रुपए की कमाई की थी। जिस तरह मैं आपको पहले बता चुका हूँ, फिल्म ने केवल दस दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में एक सौ पाँच करोड़ की कमाई कर ली थी। इंडिया ग्रोस कलेक्शन में एक सौ पैंतीस करोड़ की कमाई करते हुए ओवरसीज मार्केट सत्ताईस करोड़ का धंधा किया था। शैतान दस दिनों के अंदर वर्ल्ड वाइड में एक सौ छप्पन करोड़ की कमाई की थी और शैतान दो सौ डे ग्यारह को इंडियन बॉक्स पे तीन करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में पूरे छः करोड़ की कमाई करने में सफल हो पाई थी। शैतान दोस्तों ग्यारह दिनों के अंदर इंडियन बॉक्स पे एक सौ ग्यारह करोड़ की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में एक सौ साठ करोड़ की कमाई करके केवल ग्यारह दिनों के अंदर इंडियन बॉक्स पे सुपरहिट बनने का टैग लगवा लिया था। डे बारह को शैतान ने इंडियन बॉक्स पे पूरे तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की थी। डे तेरह को तीन करोड़ का धंधा किया था और वर्ल्ड वाइड में पाँच करोड़ दस लाख रुपए की कमाई की थी। डे चौदह को शैतान इंडियन बॉक्स पे दो करोड़ सत्तर लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में चार करोड़ सत्तर लाख रुपए का धंधा किया था। डे पंद्रह को दो करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में चार करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई की थी शैतान ने। डे सोलह को शैतान दोस्तों इंडियन बॉक्स पे सैटरडे को बेहतरीन जंप लेते हुए चार करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में सात करोड़ दस लाख रुपए की कमाई करके इतिहास रच दिया था। वहीं पे फिल्म जो डे सत्रह को संडे स्पेशल पे इंडियन बॉक्स पे चार करोड़ साठ लाख रुपए की कमाई की, इंडिया ग्रोस कलेक्शन में छः करोड़ दस लाख रुपए की कमाई करते हुए ओवरसीज मार्केट से पचास लाख रुपए की कमाई की। शैतान दोस्तों डे सत्रह को वर्ल्ड वाइड में छः करोड़ साठ लाख रुपए की कमाई करने में सफल हो पाई। दोस्तों जिस तरह इस फिल्म में पहले और दूसरे और तीसरे सैटरडे संडे को बेहतरीन जंप लिया, इस तरह ये फिल्म जो है चौथे सैटरडे संडे को बेहतरीन जंप लेगी। फिल्म के अंदर अभी पोटेंशियल है। आज सिनेमा हॉल में शैतान को रिलीज हुए तीसरा वीकेंड चल रहा है। तीसरे वीकेंड के अभी पाँच दिन कंप्लीट हो चुके हैं, यानी डे अठारह को फिल्म इंडियन बॉक्स पे मंडे को दो करोड़ तीस लाख रुपए की फाइनल कमाई की है। इंडिया ग्रोस कलेक्शन में तीन करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई करते हुए ओवरसीज मार्केट से पूरे तीस लाख रुपए का धंधा करते हुए शैतान दोस्तों मंडे को डे अठारह को वर्ल्ड वाइड में तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई करके दोस्तों ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर वाली कलेक्शन है। ये जो डे अठारह का कलेक्शन है, मंडे का कलेक्शन है, ये ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी वाला कलेक्शन है। दोस्तों अगर मंडे को शैतान की कमाई डे अठारह को एक करोड़ से नीचे जाती तो फिल्म लाइफ टाइम कभी भी एक सौ पचास करोड़ का आंकड़ा टच नहीं कर सकती थी, लेकिन दो करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई माइंड ब्लोइंग कमाई है। वेल अगर बात की दोस्तों शैतान डे उन्नीस को इंडियन बॉक्स पे दो करोड़ की कमाई करेगी। इंडिया ग्रोस कलेक्शन में दो करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई कर चुकी है। ओवरसीज मार्केट से बीस लाख रुपए की कमाई करते हुए सुपरस्टार अजय देवगन की शैतान डे उन्नीस को वर्ल्ड वाइड में तीन करोड़ दस लाख रुपए की कमाई कर चुकी है। मुझे पता है भी डे उन्नीस कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन बॉक्स की प्रोडक्शन यही बोलती है कि शैतान जो है डे उन्नीस को लगभग दो करोड़ की कमाई करेगी इंडियन बॉक्स पे। जब रात बारह बजे उन्नीस की कंप्लीट डेट आएगी, रिपोर्ट आएगी दोस्तों दस बीस लाख का ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन आपको दोबारा से आपको यही एग्जिट रिपोर्ट देखने को मिलेगी।
वेल दोस्तों, अगर शैतान का डे उन्नीस का कलेक्शन एक करोड़ से नीचे जाता फिल्म बॉक्स पे कभी भी 150 करोड़ का नंबर क्रॉस ना कर पाती, लेकिन डे उन्नीस का कलेक्शन दो करोड़ का वो काबिल तारीफ कलेक्शन है। शैतान उन्नीस दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में एक सौ सैंतीस करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई कर ली है। उन्नीस दिनों के अंदर शैतान इंडियन बॉक्स पे एक सौ उनहत्तर करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई कर चुकी है और ओवरसीज मार्केट से बत्तीस करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई हुई उन्नीस दिनों के अंदर। शैतान दोस्तों उन्नीस दिनों के अंदर वर्ल्ड में एक सौ दो करोड़ पैंतीस लाख रुपए की कमाई करके दो सौ करोड़ का क्लब इन्वेंट कर दिया है। और फिल्म दोस्तों अब तक वर्ल्ड वाइड में साठ करोड़ का बजट निकालने के बाद एक सौ इकतालीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए की प्रॉफिट में कमाई कर चुकी है। जैसे जैसे ये फिल्म जो प्रॉफिट में तीन गुना कमाई करेगी, यानी ये प्रॉफिट में एक सौ पचास करोड़ की कमाई करेगी, ये फिल्म आराम से ब्लॉकबस्टर बनने का टैग लगवा लेगी। दोस्तों बॉक्स की प्रोडक्शन यही बोलती जिस तरह डे अठारह डे उन्नीस का कलेक्शन हमने देखा है, फिल्म आराम से हिंदी बेल्ट में लाइफ टाइम इंडियन बॉक्स पे एक सौ अस्सी करोड़ का धंधा तो मस्ट करेगी। मैं भी दो सौ करोड़ की भी कमाई ये फिल्म कर ले अगर ये फिल्म चालीस दिन चल जाती है। ये फिल्म तीस दिन तो चलेगी, आराम से चलेगी, मैं भी ईद तक ये फिल्म अगर चलती रहती तो ये आराम से दो सौ करोड़ का नंबर क्रॉस कर देगी। और ये film all time world wide में आराम से दो सौ पचास करोड़ का तो नंबर कंफर्म करेगी, लेकिन तीन सौ करोड़ का क्लब इन्वर्ट करके ये फिल्म जो है ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बनने का टैग लगवा सकती है। वेल दोस्तों, शैतान को लेके एक आउटस्टैंडिंग हमको परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है, काबिल तारीफ कलेक्शन है। फिल्म्स के मेकर के लिए शुभकामना है, क्योंकि अगर फिल्म कोई बॉक्स पे सुपर हिट बन जाती है तो फिल्म्स के मेकर के लिए वो एक बहुत खुशी की बात होती है। और जब फिल्म ब्लॉकबस्टर बन जाती है तो गाइस वो एक मिसाल बन जाती है। और जब ये फिल्म ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बन जाती है तो गाइस उसके लिए हिस्ट्री लिखा जाता है। जिस तरह शाहरुख खान की पठान ने हिस्ट्री लिखी थी, जवान ने हिस्ट्री लिखी है, के जी एफ टू ने हिस्ट्री लिखी है, दंगल ने हिस्ट्री लिखी, उस तरह शैतान भी ब्लॉकबस्टर बन के इंडियन सिनेमा के बॉक्स उस पर रिकॉर्ड्स में हिस्ट्री लिख देगी, जो काबिल तारीफ कलेक्शन ये फिल्म कर रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।